दोस्तों, आज की कहानी है बहु तेरे मां बाप कितने कंजड़े हैं। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। मानसी और समर की अभी कल की शादी हुई है। राधा जी बहुत सुंदर, पढ़ी लिखी, बड़ी बड़ी आंखों वाली अपनी बहू लाई है। जो भी देखता वो तारीफ किए बिना नहीं रह पाता। मानसी अपने साथ दहेज भी लाई है। राधा जी बहुत खुश है। समर मल्टीनेशनल कंपनी में ऊंचे पद पर कार्यरत हैं। राधा जी के बेटे के अलावा एक बेटी सुरभि है। सुरभि एमबीए करके जॉब कर रही है। राधा जी उसके लिए भी लड़का देख रही हैं। मानसी के मायके में उसके माता पिता के अलावा माला एक उसकी छोटी बहन है। उसके माता पिता गौतम जी व सुधा जी ने अपने बच्चों की परवरिश में बहुत ध्यान दिया। दोनों बेटियां बहुत संस्कारी, मृदुभाषी, सुंदर और पढ़ी लिखी। मानसी ने M S C C B Ed किया हुआ है। वो एक स्कूल में पढ़ाती और माला मेडिकल की पढ़ाई कर रही हैं। गौतम जी समर से अपनी बेटी का रिश्ता करके बहुत खुश है। शादी के बाद मानसी भी अपने ससुराल में बहुत खुश है। छोटा परिवार है। सासू माँ मानसी का बहुत ध्यान रखती है। मानसी का ससुराल व मायका एक ही शहर में एक हफ्ते होती। राधा जी मानसी से कहती है कि बेटा तुम अपने मायके हो आओ और शाम को या कल तुम आ जाना। मानसी बड़ी खुश होती है कि सासू माँ उसे खुद जाने को करी। मानसी खुशी खुशी समर के साथ जाती है। उसके मम्मी पापा उसे देखकर बहुत खुश होते हैं। अगले दिन लौटते समय विदाई में ढेर सारा सामान देकर भेजते। मानसी के घर आती सासू माँ उसके कमरे में जाती और पूछती हैं, बता बहु सब कैसे, क्या क्या उपहार लाई। मानसी बहुत खुशी खुशी सब दिखाती है। सबके लिए कपड़े, गिफ्ट, फल, मिठाई, ढेर सारा उपहार सुधा जी ने भेजे। राधा जी खुश होते हैं। दो महीने बाद ही राधा जी को सुरभि के लिए बहुत ही अच्छा और संपन्न परिवार से रिश्ता आता है और फिर सुरभि का सट मंगनी पट ब्याह हो जाती। सुरभि भी अब अपने घर की हो जाती हैं। मानसी शादी के एक महीने बाद अपनी जॉब ज्वाइन करती है। अब समर मानसी सुबह सुबह अपनी जॉब पर चले जाती। स्कूल से लौटते समय कभी कभी वो अपनी मम्मी के पास जाया करती और शाम को ऑफिस से आते समय उसको समर पिक करते हुए घर ले आता है। मानसी जब भी मायके जाती है तो सुधा जी उसको कभी खाली हाथ नहीं भेजती। आखिर वो एक माँ है।
वो अपने खुशी से पैसे, कपड़े, उपहार मानसी को देती है। जब मानसी घर आई तो सासू माँ फिर उसके कमरे में जाए और जानना चाहे कि उसको मायके से क्या क्या मिला। भोली भाली मानसी हर बार खुशी खुशी सब दिखा दिया करती है, पर अब मानसी महसूस करती है कि सासू माँ बहुत खुश नहीं होती। एक दिन राधा जी मुंह बिस्का कर बोली देती है, तेरे बाप कितने कंजड़े हैं, बेटियों को तो लोग कितना भर भर देते। मानसी अपने माँ बाप की बुराई सुनकर दुख से बोलती है, सासू माँ मैं मायके नहीं जाऊंगी, और रोते हुए दूसरे कमरे में चली गई। मानसी को बहुत ही खराब लगता है और दुख होता है, वह किसी से कुछ भी नहीं कहती। मन ही मन कुटित होती और सोचती है कि तेरे बाप ने मुझे पढ़ा लिखा कर बड़ा किया, मैं नौकरी करती हूँ, मैं अपने पैरों पर खड़ी हूँ। छोटी बहन माला मेडिकल की पढ़ाई करी, उसकी पढ़ाई शादी सबके बारे में तो मम्मी पापा को सोचना है, फिर उनकी भी उम्र बढ़ रही है, उनको भी अपनी दवा दारू व डॉक्टर के यहाँ के खर्चे हैं। पापा को तो वैसी हार्ट की बीमारी है। समर के अपने काम में अत्यधिक व्यवस्था के कारण मानसी उसे कुछ कहना उचित नहीं समझती, मगर अब सासू माँ उपहार के लालच और उम्मीद में मानसी को अक्सर ही मायके जाने को कहने लगी। शादी के चार महीने बाद मानसी गर्भवती हो जाती है। घर में सब बहुत खुश है। राधा जी मानसी से कहती है, मानसी आज स्कूल से लौटते समय अपनी मम्मी के घर चली जाना, चाहे तू एक दो दिन रुक जाना। पर अब मानसी राधा जी का रवैया अच्छे से समझने लगी थी। वो मम्मी के घर जाने से कतराने लगी और सोचती है कि आती सासू माँ सारी खोज खबर लेगी कि क्या क्या लाई। नौ महीने बाद मानसी एक सुंदर व स्वस्थ बेटी को जन्म दिया। घर में राधा जी ने इस उपलब्ध में एक बड़ा सा समारोह रखा है। मानसी की ननद सुरभि भी आई। अब वह बुआ बन गई और बहुत ही खुश है। मानसी से मुस्कुराते हुए बोलती है, बहुत सी प्यारी छोटी सी बेटी, भाभी बिल्कुल आप जैसी खूबसूरत हैं। सुरभि मानसी को बहुत प्यार करती है। मानसी के मायके से उसके माँ बाप भी खूब सारा उपहार लेकर आते। बेटी और दामाद के लिए चैन, राधा जी और ससुर जी के लिए अंगूठी, बच्चे के लिए चैन, हाथ के कड़े, पायल, करतनी, फल, मिठाई और अपने सामर्थ्य अनुसार सबके लिए कपड़े लेकर आते। इन सबसे पूरा आंगन भर देते। इतना होने के बाद भी सासू माँ को कम लगता है, उनको और महंगे उपहारों की तमन्ना थी।
उस समय सब मेहमानों परिवार वालों की वजह से कुछ नहीं बोलती, पर सोचती है कि बाद में अकेले में मैं मानसी को सुनाऊंगी। सब फंक्शन व्यवस्थित ढंग से संपन्न हो जाता है। सुरभि कुछ दिन के लिए अपनी माँ के घर रुक जाती है। एक दिन सुरभि अपनी माँ के पास कमरे में थोड़ी बोझिल मन से बैठी थी। राधा जी अपनी बेटी से इसका कारण पूछती हैं। वो माँ को दुखी मन से पहली बार बताती है, माँ मेरे ससुराल वाले अच्छे नहीं, वो चाहते थे कि मैं आप लोगों से कुछ ना कुछ सामान मांगती रहूं। चार महीने पहले उन्होंने मुझसे दस लाख रुपए लाने को बोला था, उससे वो एक लग्जरी गाड़ी लेना चाहते थे, पर माँ मैंने तो अपनी सासू माँ को करारा जवाब दे दिया। मैंने उनसे कहा जो मेरे माँ बाप को देना होगा वो अपनी इच्छा से दे देंगे, मैं उनसे कुछ भी नहीं मांगूंगी। और आदर्श मेरे पति ने मेरी बात का समर्थन किया। मेरी सासू माँ अपना सा मुंह लेकर रह गई, अब वो कुछ भी नहीं कहती। माँ आप लोगों ने मुझे पढ़ाया लिखा इस काबिल बनाया कि मैं आज अपने पैरों पर खड़ी हूँ। जो भी जमा पूंजी आप लोगों के पास है वो आप लोग के बुढ़ापे के लिए वो पैसा आपके पास मुश्किल समय के लिए सुरक्षित रहना चाहिए। कहते कहते सुरभि रुआसी हो गई। ये सुनते मानो राधा जी के पैरों तले जमीन खिसक गई। उनके अपराध बोध होने लगा कि वो अपने बहू के साथ कितनी बड़ी गलती करी। उनको सुरभि की बात अपने लिए एक उल्टा तमाशा जैसी लगी। अब वो मन ही मन पछताने लगी कि आज तक तो जो सोच रही थी वो अपने बहू के साथ कर रही थी, वो कितना गलत था। मानसी इतनी सीधी और प्यारी है कि उसने कभी भी मुझे कोई जवाब नहीं दिया और नहीं किसी से कुछ बोला। तभी मानसी अपनी छोटी सी फूल सी बच्ची लेकर उस कमरे में आ जाती है। सुरभि बच्चे को देखती उस परी को अपने हाथों में लेकर घुमाने चली जाती है। राधा जी की आंखों में मानसी को देखकर प्रस्ताव के आंसू थे और वो मानसी को गले लगा लेती और कहती है, बेटा प्लीज मेरी पुरानी जली कटी बातों को भुला दो, आज से हम अपनी शब्दों को नया जीवन देते। बहू भी भाविक हो कि सासू माँ से लिपट जाती।